नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम देवराज वार्ष्णेय है और आप सभी का स्वागत है the daily price action show with Chartmojo में। आज के दिन हमने एक ग्रीन कैंडल बनते हुए देखी, एक मारूबोजू कैंडल बनी है। पिछले तीन दिन के जो भी हमने price action डेटा देखा है, तीनों ही एक बड़े कैंडल के अंदर बन रहा है, ओके, और हमें काफ़ी ये तीन इनसाइड बार देखने मिल रहे हैं। दोस्तों अभी एज डिस्कस हम लोग थर्सडे के वीडियो में डिस्कस कर रहे थे कि जो इम्पोर्टेंट लेवल बनेगा, कोई मेजर एक्शन हम ले पाए Nifty पे from an intraday purpose seventeen eight hundred जो कि इस बार का हाई है, and seventeen four hundred which is low of this bar. अब दोस्तों कल के सेशन के अंदर अगर हमें सत्रह आठ सौ निकालते हुए Nifty दिखाई देगा तो एक अच्छा लॉन्ग एंट्री बनेगा वहाँ पे by keeping thirty to forty point as an SL for seventeen nine hundred and eighteen के। ये दो लेवल के लिए प्ले करेंगे ऊपर के साइड। नीचे के साइड दोस्तों सत्रह चार सौ तोड़ने के बाद सत्रह तीन सौ एंड सेवनटीन टू हंड्रेड ये लेवल के लिए हम प्ले करेंगे। एज सच अगेन अगर हम फॉरेन मार्केट्स देखते हैं, टैक्स अगर हम देखते हैं तो फ्राइडे के दिन एक सेल ऑफ देखने मिला था। ऐसा अंदेशा था कि Nifty के अंदर भी वीकनेस बन सकती है, लेकिन Nifty की जो स्ट्रेंथ है वो हमें दिखाई दे रही है। आज हमने काफ़ी counter specific, stock specific movement आते हुए देखा और Bank Nifty खासकर आउट परफॉर्म काफ़ी कर रहा है। तो Bank Nifty की चार्ट की ओर अब बढ़ते हैं। Nifty पे एज सच डेफिनेटली अभी रुझान पॉजिटिव ही है और ये जो लेवल है अब जिस तरफ भी निकलेगा उस हिसाब से इंट्राडे में 200 पॉइंट के लिए हम प्ले ज़रूर बना सकते हैं। Bank Nifty की ओर अगर हम चार्ट पे चलें, let me put it here, yes, तो यहाँ पे हमें एक ब्रेकआउट देखने मिल रहा है Bank Nifty के चार्ट पे। और अगर कल के सेशन में हम 40,000 के ऊपर निकलते हैं तो इमीडिएट स्विंग 40,200 तक हमें एक मिलनी चाहिए जस्ट आफ्टर द ब्रेकआउट, और उसके बाद 40,500, चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल एंड 41,000 के लेवल के लिए हम इसमें वर्क कर सकते हैं। अब काफ़ी लोग अगर जो स्कैल्प करते हैं तो 4200 के लिए क्विक स्कैल्प बनाया या जा सकता है 40 के जब ब्रीच होगा तो।
और those who can play the swing 40,500 is the level जहाँ पे हम एक उम्मीद कर सकते हैं Bank Nifty अगर 40 के तोड़े कल तो कल पूरे दिन में आ, एक इंट्राडे ट्रेंड बनाते हुए 4500 तक हम टारगेट एक अज्यूम कर सकते हैं। दोस्तों अगर Bank Nifty नीचे के साइड अगर हमें कोई मूवमेंट दिखाता है तो एज सच कोई लेवल हमें नहीं मिलेंगे। 39,200 might act as a immediate support. 39,200 breach होगा then 39,000 will act as a support. So bank Nifty में if we want to do any selling, okay, तो Bank Nifty के अंदर अगर कोई भी हमें सेल साइड का सिग्नल चाहिए तो 37,800 का लेवल ब्रीच होना इम्पोर्टेंट हो गया है। उसके बाद हमें 37,500 पे भी एक सपोर्ट मिलेगा। इस लेवल के नीचे टूटते ही हम कोई एक मेजर एक्शन कर सकते हैं, और else one can wait for Nifty. Nifty के अंदर अगर हमें 17,200 का लेवल टूटते हुए दिखाई दे और वो टाइम पे अगर हमें Bank Nifty फिर भी स्ट्रांग दिखाई दे, वो टाइम पे एक प्ले बनाया जा सकता है अगर bank Nifty is still in the region of 40,000, okay, for a short side. तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए हम मंदी की तरफ नहीं देखेंगे। अगेन जैसा रुझान बन रहा है काफ़ी दिनों से Nifty Bank Nifty के ऊपर, data price action data are looking positive. एक बार ब्रेंट पे अपडेट लेते हैं। ब्रेंट फिलहाल एक पॉज ले रहा है। ब्रेंट के अंदर हम एक पुल बैक देख पा रहे हैं। एक फॉलिंग रेजिस्टेंस लाइन पे यहाँ पे टच करके यहाँ पे एक पुल बैक आया है। Let us see how it goes. आज इंपॉर्टेंट डेटा भी आने वाले हैं, बट ब्रेंट से अब एज सच कोई सिग्नल हमें नहीं मिल रहे, इसको फिलहाल हम न्यूट्रली रखेंगे। Dow on the other hand is showing some weakness. Dow पे अब रुझान जो है वो स्लाइट नेगेटिव हो चुका है because Dow is trying to hold. Let us see अगर यहाँ से कोई भी एक मीनिंगफुल पुल बैक मिलेगा तो डेफिनेटली सारे ही मार्केट रैली करेंगे, बट जिस हिसाब से न्यूज़ फ्लो आते हैं उस हिसाब से डाउ के ऊपर हम ज़्यादा असर देख रहे हैं। Nifty on the other hand is definitely showing us a good strength. अब कल के आने वाले सेशन के लिए हमने दो प्ले निकाले हैं, दोनों ही चार्ट आइडिया जो हैं लॉन्ग साइड के हैं। पहला है डिक्सन, हमने इस पे कप एंड हैंडल पैटर्न भी बनते हुए देखा था, ओके।
और वहाँ से ब्रेकआउट देने के बाद हमने देखा कि इसके अंदर जो price action जो डेटा बन रहा है आफ्टर द ब्रेकआउट, अगेन वो एक नैरो रेंज में बन रहा है। इसमें हमें दोस्तों यहाँ पे एक राइजिंग वेज बनते हुए दिखाई दिया है, साथ ही साथ यहाँ पे एक हम राइजिंग रेजिस्टेंस लाइन भी देख पा रहे हैं। यहाँ पे मल्टीपल टाइम स्टॉक ने टच करके वापस से रिवर्सल दिया है। आज के दिन पे हमें वॉल्यूम के अंदर भी एक अच्छा इंडिकेशन देखने मिल रहा है और काउंटर भी अपने हाईएस्ट पॉइंट पे ऑलमोस्ट क्लोज हुआ है on this rising resistance line. अब दोस्तों कल के आने वाले सेशन के लिए 4220 के ऊपर ये काउंटर निकले तो यहाँ पे एक इंटरडे के हिसाब से एक लॉन्ग पोजीशन बनाई जा सकती है by keeping SL of the closing level, जहाँ पे आज ये काउंटर क्लोज हुआ है। और इसके अंदर जो हमारे टारगेट्स निकल के आएंगे वो आएंगे ये गैप फिल एरिया के, जो कि लगभग निकल के आते हैं 4380। ओके, ये टारगेट के लिए हम इसके अंदर प्ले आउट कर सकते हैं डिक्सन टेक के अंदर। अब दोस्तों जो नेक्स्ट काउंटर निकल के आ रहा है वो है एनटीपीसी का। अगेन इसके अंदर भी हमें एक वेज पैटर्न मिलते हुए दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पे हमें एक ब्रेकआउट नहीं मिला है। ओके, यहाँ पे जैसे ही हमें ब्रेकआउट मिलेगा प्लस हमें वेज पैटर्न का भी ब्रेकआउट मिलेगा, जो कि यहाँ पे एक हमें अंदेशा दिला रहा है कि यहाँ पे जो स्क्वीज हो रहा है बिफोर द ब्रेकआउट लेवल, तो काफ़ी एक अच्छा मूव बनना चाहिए, बिकॉज जिन भी सेलर्स को सेल करना है दे आर सेलिंग, एंड जब ये फाइट ओवर हो जाएगी और हमें यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने मिलेगा on the level of 166, ये लेवल जैसे ही ब्रीच होंगे 166 हमें यहाँ पे एक ब्रेकआउट देखने मिलेगा, जिसके अंदर हम इंट्राडे में 170 एंड 173 के लेवल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये दोनों ही काउंटर इंट्राडे के हिसाब से हैं। एज सच मार्केट के अंदर काफ़ी न्यूज़ फ्लो बन रहे हैं from the past 6 months. Every time there is some big event there is gap up और gap down, but this time Nifty is showing some strength. Let us see how the market plays out in the coming days. और दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको आज का ये एपिसोड पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो दोस्तों ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, और जिन भी व्यूअर्स ने Chartmojo का चैनल फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया है सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next episode.